हेलो नमस्कार किसान भाइयों, अगर आपकी भी धान की फसल में अब बालियां निकलना शुरू हो गई हैं तो इस अवस्था पर आपको अपनी धान की फसल में इस खास खाद का प्रयोग जरूर करना चाहिए। यदि धान में बालियां निकलते समय आप इस खाद का प्रयोग करेंगे किसान भाइयों, तो आपकी जो धान की पैदावार है वह पच्चीस से लेकर तीस प्रतिशत तक बढ़ने वाली है। तो वह कौन सी खाद है और कितनी मात्रा में आपको प्रयोग करना है, जानने के लिए इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा। साथ ही यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। किसान भाइयों, जिस समय हमारी धान की फसल में बालियां निकलना शुरू होती हैं, यह जो समय होता है हमारी फसल के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण माना जाता है। इस अवस्था पर हमें अपने धान की फसल की बहुत अच्छे तरीके से देखभाल करनी चाहिए। किसान भाइयों, बहुत सारे ऐसे कार्य हैं जिनको कुछ किसान साथी नहीं करते हैं, जिसके चलते उनकी पैदावार कम रह जाती है। तो किसान भाइयों, आइए सबसे पहले बात करते हैं कि धान की फसल में बालियां निकलते समय है हमें अपने फसल की देखभाल कैसी करनी चाहिए, कौन सी बातों का ध्यान रखना चाहिए। किसान भाइयों, नंबर वन पर जब आपकी धान की फसल में बालियां निकल रही हो, इस अवस्था पर सबसे पहले आपको अपने पौधे में नमी बनाकर रखना है। किसान भाइयों, बालियां निकलते समय हमारे धान के पौधे को सबसे ज्यादा नमी की आवश्यकता होती है, क्योंकि आगे चल के किसान भाइयों जब धान की फसल में बालियां आएंगी और बालियों में दाने का भरा होगा, अगर उस अवस्था पर हमारे पौधे में नमी की कमी हो जाए किसान भाइयों, तो हमारे बालियों का साइज छोटा हो सकता है, अच्छे से दाने का भराव नहीं होगा। तो सबसे पहले बालियां निकलते समय आपको अपने पौधे में पर्याप्त मात्रा में नमी बनाकर रखना है। अब आइए बात करते हैं किसान भाइयों की इस अवस्था पर हमें कौन से खास खाद का प्रयोग करना है जिससे हमारी जो धान की पैदावार है प्रति एकड़ दो से तीन क्विंटल बढ़ जाए। किसान भाइयों, इस स्प्रे का खाद का नाम है Npk zero बावन चौंतीस प्लस बोरोन। किसान भाइयों, धान की फसल में बालियां निकलते समय Npk zero बावन चौंतीस प्लस बोरोन का यदि आप प्रयोग करते हैं तो आपको बहुत सारे फायदे देखने को मिलेंगे। Npk जीरो बावन चौंतीस में किसान भाइयों जीरो प्रतिशत नाइट्रोजन, बावन प्रतिशत फास्फोरस और चौंतीस प्रतिशत पोटास की मात्रा पाई जाती है। धान की फसल में जब बालियां निकल रही होती हैं, इस अवस्था पर हमारे पौधे को अधिक मात्रा में किसान भाइयों फास्फोरस की आवश्यकता होती है। साथ ही किसान भाइयों जब बालियां निकल आती हैं उसके बाद हमारे धान के पौधे में सबसे ज्यादा आवश्यकता पोटास की होती है। साथ ही किसान भाइयों बोरोन के भी इस समय हमें चमत्कारिक फायदे देखने को मिलते हैं। बोरोन से किसान भाइयों हमारे जो फल फूल हैं वह बहुत अच्छे तरीके से बनते हैं। जो परागण की प्रक्रिया है किसान भाइयों बोरोन उसको बढ़ा देता है, जिससे हमारी पैदावार में वृद्धि होती है। अब यदि किसान भाइयों हम Npk जीरो बावन चौंतीस की सही मात्रा की बात करें तो किसान भाइयों आपको लगभग एक से लेकर डेढ़ किलोग्राम प्रति एकड़ से लेना है और लगभग सौ ग्राम इसमें आपको बोरोन मिलाना है। इसको लगभग किसान भाइयों एक सौ पचास से लेकर एक सौ अस्सी लीटर पानी में घोल बनाकर स्प्रे कर देना है। किसान भाइयों इसका स्प्रे यदि आप बालियां निकलते समय करते हैं तो इसके बेहतरीन परिणाम आपको देखने को मिलेंगे। इसमें सबसे पहला फायदा ये होगा कि हमारी जो धान की फसल है किसान भाइयों उसमें स्वस्थ बालियों का निर्माण होगा, बालियों का साइज काफी बड़ा होगा। आपके पड़ोसी आपसे पूछेंगे कि आखिर आपने डाला क्या है। बालियां आपकी लंबी और गुच्छेदार होंगी। सभी बालियों में किसान भाइयों सौ प्रतिशत दाने का भराव होगा, एक भी बाली आपकी खाली नहीं होगी। दाने के अंदर किसान भाइयों क्वालिटी नंबर वन होगी। दाना हमारा मोटा, चमकदार, सुंदर और वजनदार होगा। किसान भाइयों इसके अतिरिक्त भी कई सारे लाभ मिलेंगे, जैसे हमारे धान के पौधे की जो रोग प्रतिरोधक क्षमता है उसमें वृद्धि होगी और हमारा जो तना है किसान भाइयों जब हम इस अवस्था पर फास्फोरस और पोटाश का प्रयोग करेंगे तो उसे काफी ज्यादा मजबूती मिलेगी, जिससे भविष्य में यदि तेज हवाएं भी चलती हैं तो हमारा जो धान का पौधा है उसके गिरने की संभावना कम से कम रहेगी। साथ ही किसान भाइयों हमारी जो धान की पैदावार होगी उसमें भी काफी ज्यादा वृद्धि हो जाएगी। साथ ही एक बड़ा फायदा और हमें देखने को मिलेगा किसान भाइयों, जब हम इस स्प्रे का प्रयोग करेंगे तो जो हमारे मिट्टी का तापमान है वह नियंत्रण में रहेगा। अगर आप दो से चार दिन सिंचाई नहीं कर पाते हैं किसान भाइयों तब भी आपके पैदावार में कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। यदि आप अधिक जल भराव कर देते हैं किसान भाइयों तब भी आपकी जो फसल है उसको नुकसान नहीं होगा, पैदावार में कोई कमी नहीं आएगी। तो किसान साथियों धान की फसल में बालियां निकलते समय यदि आप भी इस खास खाद का प्रयोग करते हैं तो निश्चित ही इस साल आपको धान की फसल से रिकॉर्ड तोड़ पैदावार मिलने वाली है। अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो किसान भाइयों तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं, क्योंकि आगे भी हम आपके लिए सरसों की खेती से जुड़ी हुई बेहतरीन वीडियो लाने वाले हैं।